गंगा जी का किनारा। बनारस में भोला रहता है। भोला अपने नाम के जितना ही सीधा है। वो घाट पर आए सभी लोगों का काम करता है, जैसे कि किसी का सामान उठाना, होटल तक छोड़ना या फिर टूर गाइड बनकर बनारस के रंग में सबको रंगना। आज भी भोला सुबह सुबह गंगा जी के किनारे दौड़ा दौड़ा आया और पान वाले चाचा से कहा,
हाँ, हाँ, चाचा मैं लेट हो गया। नहीं हुआ, अभी कोई नहीं आया है। माँ गंगा ने मुझे कभी बिना काम के रहने नहीं दिया है, लेकिन दो दिन से कोई नहीं मिल रहा है। वो देख, सामने एक गाड़ी आई है और शायद ये दिल्ली से आए हैं। जल्दी दौड़ कर जा, तुझे काम मिल गया। अरे लव you चाचा, मैं अभी जाता हूँ।
गाड़ी से माही, गौरी और तुषार उतरे। वो अपना सामान लेकर इधर उधर देख रहे थे। तभी उनके पास भोला पहुंचा।
मैं भोला बनारसवासी आपका स्वागत करती है समस्त काशी। अब बताइए कि मैं आपकी क्या सेवा करूं?
बस बस, ज्यादा ओवर एक्टिंग मत करो, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। चलिए यार गौरी, सबका अपना अपना तरीका होता है, उसका भी अपना है। मैंने कहा था ना कि ये गांव वाले लोग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं।
ओहो, अब छोड़ो भी, इस बेचारे से तो बात करने दो। भोला जी, आपने अपना परिचय तो दे दिया, अब हमें रुकने के लिए कोई कमरा बता दीजिए जहां सब कुछ मिल जाए। रहना खाना या हो फिर पान चबाना, बड़े बुजुर्ग कह गए हैं अस्सी घाट किनारे पतली गली में बनाना ठिकाना।
तुम अपना ये शायराना अंदाज बंद करोगे प्लीज?
हाँ बिल्कुल, वो सामने वाली पतली गली में रुकने के लिए एक अच्छी जगह है और भोजन का प्रबंध भी हो जाएगा।
ठीक है ठीक है, हम यहाँ कहाँ कहाँ घूम सकते हैं?
आप हमें फुल पैकेज हायर कर लीजिए, सारा टूर करा देंगे। ये भी अच्छा है क्योंकि तुम मुझे बहुत पसंद आए।
भोला तीनों को एक होटल में ले गया और अच्छा कमरा दिला दिया। शाम को भोला होटल के नीचे खड़ा होकर इंतजार कर रहा था। तभी तीनों लोग तैयार होकर आ गए।
चलिए भोला जी, अब चलते हैं।
हम सबसे पहले कहाँ जा रही हैं?
शाम की हवा चाय का बहाना, प्रेम में डूबे हो या मनाने का हो बहाना, तो चलो मेरे साथ, अस्सी घाट ही है इसका ठिकाना।
गजब यार, तुम बहुत अच्छे हो।
मेरी माँ भी यही कहती थी। कहती थी मतलब अब माँ नहीं है ना? ओ सॉरी, कोई बात नहीं, भगवान जी ने भी सॉरी फील नहीं किया। फिर हमें लगा कि माँ गंगा ही हमारी माँ है, तो हम शांत हो गए, इसलिए अब कोई शिकायत नहीं करते।
वैसे भोला, तुम अपनी कोई भी बात सीधी सीधी क्यों नहीं कहते हो?
मैडम जी बचपन से अकेले हैं, घर में कोई नहीं है, तो बस पशु पक्षियों और भगवान से बातें करते हैं, इसीलिए बातें थोड़ी लंबी हो जाती हैं।
<laughs> बढ़िया, चलो अब देखते हैं तुम्हारा अस्सी घाट।
हाँ, माँ गंगा की आरती भी दिखाएंगे।
भोला ने गौरी, माही और तुषार को अस्सी घाट पर घुमाया।
अब आप लोग गंगा में स्नान कर लीजिए।
Are you mad? हम ऐसे कैसे नहा सकते हैं? और इसमें नहाने से क्या हो जाएगा? गंवार हो तुम, इसलिए मुझे यहाँ गांव के लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं इसलिए ही तुम्हें अपना टूर गाइड बनाने से मना कर रही थी।
आखिर कौन नहीं जानता, चाहे बनारस का हो या काशी, डुबकी लगाओ माँ गंगा में, शिव की शरण में दूर होगी हर उदासी। वाह वाह, वैसे कुछ भी कहो, बंदे के पास हर प्रश्न का उत्तर है।
सही में गौरी तो बेवजह ही नाराज हो रही है। हम यहाँ डॉक्यूमेंट्री बनाने आए हैं और मुझे लगता है कि अब हमें उस पर काम शुरू कर देना चाहिए। इस पागल की बातों से समय मिल जाए तो बताना। हाँ, कोई कुछ नहीं बोला। भोला ने सभी को माँ गंगा की आरती के दर्शन भी कराए, बाद में कचौड़ी खिलाई और फिर से एक बार चाय पिलाकर होटल छोड़ आया। अगला दिन भोला अगले दिन भी तीनों को लेने के लिए होटल के बाहर पहुंच गया। तीनों आ गए। तभी वहां पर एक और लड़का आदेश आया और भोला से बोला,
भोला तू जा, इनको टूर मैं करा दूंगा, लेकिन ये तो मेरे साथ है। ये तेरे साथ नहीं है, तू इनके साथ घूम रहा है और तू इनको बहुत ज्यादा लूट रहा है, मैं जानता हूँ, इसीलिए कह रहा हूँ कि जा, वरना मैं तुझे बहुत मारूंगा। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। नहीं भोला, तुम ही हमारे साथ रहोगे, हम तो इसको जानते भी नहीं हैं। ठीक है।
भोला ने तुषार से रुकने के लिए कहा, लेकिन आदेश गुस्सा हो गया और भोला को पीटने लगा। गौरी को बहुत गुस्सा आया। उसने आदेश को एक जोरदार थप्पड़ जड़ दिया।
ये तुमने ठीक नहीं किया है, तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, मैं तुमको मार दूंगा और तुम्हारे इस भोला को भी।
आदेश धमकी देकर चला गया, लेकिन भोला कुछ नहीं बोल पाया। वैसे तुम इतनी जुबान चलाते हो और फिर आज क्यों पिट रहे थे? उसे कुछ क्यों नहीं बोले?
मैं तो उसको बहुत मारता, लेकिन मैंने उसको माफ कर दिया।
अच्छा, दिख रहा था वैसे साफ साफ कि तुम उसे कितना मारते। हाँ।
हाँ, अब चलते हैं।
चारों मिलकर मणिकर्णिका घाट पहुंच जाते हैं।
इतनी सारी चिताएं एक साथ जल रही हैं।
तुम हमें यहाँ क्यों ले आए? हाँ भोला, कौन सी जगह है ये?
अमीर हो चाहे गरीब, मणिकर्णिका पर ही राख होते हैं सबके शरीर।
अच्छा, ये है मणिकर्णिका घाट, लेकिन तुम्हें इस पर डर नहीं लगता?
जिस भस्म से वो रोज सुबह शाम खेले हैं, हम डरते नहीं क्योंकि हम उस महाकाल के चेले हैं।
अमेजिंग। हम्म गौरी क्या बात है, आखिरकार भोला को तुमने कॉम्प्लीमेंट दे ही दिया। अरे कुछ नहीं, वो वैसे भोला अच्छा बोलता है ना।
लगता है गांव वाले पसंद आ रहे हैं मैडम को।
प्लीज यार, तुम तो छोटी सी बात को बड़ी करने लगे।
<laughs> भोला जी, तुम्हारे पास इस बात के लिए भी कोई शायरी है क्या?
सभी लोग एक साथ बैठकर हंसते हैं और फिर चारों मिलकर पूरा बनारस अच्छे से घूमते हैं। तुषार, माही और भोला गौरी को ढूंढ रहे थे, लेकिन गौरी उन्हें कहीं नहीं मिल रही थी। तभी भोला के कान में किसी लड़की के चीखने की आवाज आई। भोला उस तरफ दौड़ा तो उसने देखा कि आदेश ने गौरी को पकड़ रखा है और उसे मारने की कोशिश कर रहा है।
भाई, तेरी लड़ाई मुझसे है, गौरी को छोड़ दे, क्योंकि ये यहाँ सिर्फ दर्शन करने आई है, मेरी दुश्मनी इससे मत निकाल।
पीछे से माही और तुषार भी आ गए।
मैं कह रहा हूँ गौरी को छोड़ दो, वरना अच्छा नहीं होगा। <laughs> धमकी भी किसको दे रहा है? तेरी बहन को मैंने मारा था, अब इसको भी मार दूंगा। तू अपने परिवार को मुझसे नहीं बचा पाया तो इसको क्या बचाएगा? भग कायर। <laughs>
भोला को बहुत अधिक क्रोध आया। वो दौड़ते हुए शिव मंदिर में गया और त्रिशूल ले आया।
नहीं नहीं, मुझे नहीं मारना, नहीं तो मेरा भाई तुम्हें नहीं छोड़ेगा। मैं जब तक शांत हूं तब तक भोला हूं।
उसने वो त्रिशूल आदेश की गर्दन में मार दिया। वहां खून ही खून हो गए। भोला ने आदेश को जलती हुई चिता में डाल दिया। आज भोला के हाथों एक पापी को सजा मिल चुकी थी। गौरी ने भोला को गले से लगा लिया, लेकिन तभी पीछे से किसी ने आवाज लगाई।
तुम्हें क्या लगता है कि रात के अंधेरे में पाप करके बच जाओगे?
चारों ने हैरानी से पीछे देखा तो उनके होश उड़ गए। कहानी जारी रहेगी। हेलो एनिम फैमिली, आपको ये नई सीरीज कैसी लगी? कमेंट करके जरूर बताएं। इसके सभी पार्ट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, हम अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए ला सकें, इसके लिए वीडियो को लाइक तो करना ही पड़ेगा। धन्यवाद। Love you all.